नमस्कार आपके साथ मैं रोहित कुमार आपने चपो नेशन पर हैं क्या बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार बिहार के राजज़िती से खुद को अलग करके दिल्ली की राज़िती के ओर लिकी जाने वाले ही सवाल कूछा गया उनसे उस पर सियम नितीश कुमार ने यहां तक सवाल है आप जानते हम तो नीजी यात्रा पर गए ना जिन लोगों ने आज की बात नहीं हम 16 साल से पूरे राज्य की सेवा कर रहे हैं तो जिन लोगों ने हमको बहुत पहले किया और पहले जाते थे तो अब जाते थे कभी-कभी और चुनाओनाओं में तो लोगो मैक्सिम्म लोगों को विजयी बनाता है हर वार तो लोग तो हैं और काम तो हम लोग पूरे बिहार के लिए कर रहे हैं तो मेरे मन में एक इच्छा थी कि एक बार जरा साम जाके देखेंगे लेकिन बीची में कोरोना का दौर तीसरा रहा का किया था उसके चलते देर हुआ भारी गर्मी में भी घूम रहा है तो हमारे मन में हो गया कि नहीं कर देंगे दो ही जगा बचा कर लें वह एक अलग विश्य है उसका कोई मतलब हैं अपना सारा काम करते रहते हैं लेकिन उसके साथ साथ जा करके अपना चारों तरब भूम लेते हैं उसको घूमने से एक फ पर कहीं किसी इलागे के विकास के लिए और कुछ देखना होते ही सब घीज़ तो ठीक है उसे अलग बात है लेकिन बाखी सब चीज़ों का मामला है, हम लोग मिल करके काम कर रहे हैं, गहां वाइक हर किस चीज को लेकर के कौन क्या बोलते रहता हम तो देके भी नहीं हम तो दूसरे दूसरे तरफ लगे हुए हमारी आप देखी रहते कि कितना कितना लोगों से कैसे मिलते हैं कितना समय लगता है अब भारी गर्मी के बीच में भी लोग खड़ा रहता है इसलिए इस बीच में क्या क्या है हमने ध्यान देने की विज़रुवत नहीं है तो आपने सुना किस तरीके से अमृति इश्कुमा ने साफ इस बात सरंकार कर दिया आपने कहा है कि यह उनके बेहद नीजी आतरा है जिन लोगों ने उन्हें संसद से लेकर के बिहार की राजवीती में यहां तक पहुंचाया उनके बीच जाना उनका फर्ज था इसलिए वहां पहुंचे है ऐसे में बाकी तरह के जो बात हो रही है उन बातों का कोई मतलब नहीं है लेकिन सियमे तीश कुमार जिस तरीके से हसते हुए इन बातों को कह रहे थे उसके बाद यह चर्चा उटना भी लाजमी है कि अंदर खाने कुछ ना कुछ तो जरूर पक रहा है फलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार